नमस्कार, आज के इस फाइव मिनट वीडियो में हम zinc का आउटलुक देखेंगे। देखिए, पूरे बेस मेटल की अगर हम बात करें तो पिछले दिनों में हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी बनते हुए देखी है। इनफैक्ट हमने zinc, निकल, लेड, कॉपर सभी में हमने ज़बरदस्त तेज़ी देखी है। दो हज़ार इक्कीस में भी हमने देखा zinc के प्राइजेस की अगर हम बात करें तो प्राइजेस करीबन एक सौ नब्बे या दो सौ के करीब था, जो हमने हाई में तीन सौ पच्चीस का लेवल भी छूते हुए देखा। इसके बाद नवंबर दिसंबर में हमने देखा फिर से थोड़ा कंसर्न्स की वजह से हमने प्राइजेस में ड्रॉप आते हुए देखा, बट कहीं ना कहीं अब प्राइजेस फिर से एक अच्छी तेजी का माहौल बना रहा है, टेक्निकली भी और फंडामेंटली भी। पिछले एक हफ्ते की बात करें तो प्राइजेस ने ढाई परसेंट का जंप आता हुआ दिखाई दिया, पिछले एक महीने में छः परसेंट का, या पिछले साल की बात करें तो छब्बीस परसेंट का हमने काफ़ी बड़ा इजाफा होते हुए देखा है। कुछ फंडामेंटल्स की अगर हम बात करते हैं तो हमने ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर काफ़ी अनसर्टेनिटी देखी। दो हज़ार इक्कीस के अंदर हमने देखा चौदह साल के हाई पे प्राइजेस जाते हुए दिखाई दिए, जिस ढंग से पावर क्राइसिस, दूसरी ओर डिमांड पोस्ट पेंडेमिक धीरे धीरे इंप्रूव होते हुए दिखाई दी थी। लॉकडाउन के चलते हमने सप्लाई में डिस्टर्बेंस होते हुए देखा, जिसके चलते दो हज़ार इक्कीस के अंदर हमने zinc के प्राइजेस के अंदर एक अच्छी खासी रैली बनते हुए देखी है। वहीं ओवरऑल डिमांड जो रिकवरी है वो स्ट्रॉन्गर देखी जा रही है। यू एस, यूरोप, चा, चाइना में इतना ज़्यादा नहीं था, बट यू एस यूरोप में काफ़ी स्ट्रांग था, जिसके चलते अक्टूबर में पिछले साल zinc के अंदर एक ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई, जो डोमेस्टिक मार्केट में तीन सौ बीस का लेवल और इंटरनेशनल में अगर हम देखें एल एम ई पे तो करीबन तीन हज़ार आठ सौ का लेवल तोड़ता हुआ दिखाई दिया। पावर क्राइसिस के चलते हमने देखा ये एक बड़ा उछाल आया था, जो चौदह साल के हाई पे zinc के प्राइसेस को ले गया था। काफ़ी माइंस हैं जिन्होंने अपने प्रोडक्शन कट किए थे, एक्सपोजर्स, क्योंकि पावर रैशनलाइजेशन चल रहा था, जिसके चलते हमने ये चीज़ होते हुए देखी है। सी पी एम ग्रुप ने भी कहा है कि धीरे धीरे रिकवरी होगी जरूर, बट वैक्सीनेशन होने के साथ साथ मार्केट में डिमांड कंटिन्यू बना हुआ है। तो सारे फंडामेंटल अब दो हज़ार बाईस के क्वार्टर वन की बात करें तो एक तरफ चाइना में रीस्टॉकिंग हो रही है चाइनीज न्यू ईयर से पहले, साथ में इन्वेंट्रीज मल्टी ईयर लो पे पहुंचते हुए दिखाई दे रही है। टेक्निकली भी मार्केट में एक अच्छा खासा ब्रेकआउट है, तो सारे ही फैक्टर बैटल के लिए तेजी में है। वहीं अगर हम टेक्निकली देखें तो डेली चार्ट के ऊपर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे राउंडिंग बॉटम का एक फॉर्मेशन हुआ है। आप देख सकते हैं पिछले साल अक्टूबर में हाई मारने के बाद ये राउंडिंग बॉटम बना है, या एक छोटा कप एंड हैंडल फॉर्मेशन बोल सकते हैं। यहाँ पे आप कप का डेथ देख सकते हैं यहाँ पे हैंडल है। तो ये फॉर्मेशन होने के बाद एक नेकलाइन बन चुकी थी टू नाइंटी वन ट्वेंटी की। तो जैसे ही प्राइजेस ने ये परसों के दिन टू नाइंटी टू का लेवल तोड़ा है तो ये कंफर्मेशन है इचिमोकू क्लाउड के ऊपर है, जो प्राइजेस को तीन सौ तीस तक का भी लेवल दिखा सकता है। तो ओवरऑल काउंटर काफी बुलिश है। सीजनैलिटी में भी हम देख रहे हैं कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में हमेशा तेजी का रुख रहता है। तो ओवरऑल हमें लगता है कि शॉर्ट टर्म के लिए zinc को लिया जा सकता है, जो तीन सौ सोलह से तीन सौ तीस तक का भी लेवल दिखा सकता है जब तक दो सौ अठासी के ऊपर होल्ड है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस चैनल में हम आप तक इक्विटी, कमोडिटी, करेंसी के अपडेट लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।